हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे YES BANK पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, क्या कुछ इसके अपडेट निकल के हमारे सामने आ रही है और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सबसे पहले तो हम बात करेंगे अपडेट पे, फिर हम चार्ट पे बात करेंगे। अभी कुछ टाइम पहले एक न्यूज आ रही थी, उस न्यूज़ को लेके यहाँ पे YES BANK ने क्लियरिफिकेशन दी है, तो समझते हैं कि क्या कुछ है। 51% होल्डिंग की नहीं होगी बिक्री, इस कारण YES BANK ने दी सफाई। यहाँ पे भाई कहा जा रहा था कि YES BANK में जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो इक्यावन परसेंट की बिक्री नहीं होगी, उसको लेके ये अपडेट आई है। समझते हैं आगे डिटेल से। यहाँ पे बताया गया, कुछ मीडिया रिपोर्टर ने यह खुलासा किया था कि केंद्रीय बैंक आरबीआई ने प्रमोटर को YES BANK में इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी रखने के लिए इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दी है। हालांकि अब सामने आ रहा है कि ऐसी कोई मंजूरी मिली ही नहीं है। देखो भाई, इससे न्यूज़ के बेस पे पहले आपको काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी, बट वो न्यूज़ गलत थी, उस पर भाई YES BANK ने क्लैरिफिकेशन दे दिया। अब इसमें प्रमोटर की कोई हिस्सेदारी नहीं है और पूरी की पूरी हंड्रेड फीसदी हिस्सेदारी पब्लिक की है। शेयर की बात करें तो YES BANK के शेयर आज दो फीसदी से अधिक उछल गया। फिलहाल बीसीआई पर two point one, sorry, two point one हाँ फीसदी की बढ़त के साथ twenty six point two three रुपये के भाव पर ट्रेड करा है। इंट्राडे में यह टू पॉइंट फोर फाइव फीसदी उछलकर twenty six point three two रुपये पे इंट्राडे पर पहुंच गया है। देखो भाई, ये अपडेट आज की ही है। यहाँ पे मैं डेट आपको दिखा देती हूँ, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे नाइन्थ जुलाई 2024 की और साढ़े दस बजे के करीब ये अपडेट आई भी है। देखो वैसे तो स्टॉक में आपको पॉजिटिव माहौल देखने को मिल ही रहा है, लेकिन जो 51% की हिस्सेदारी की वो थी बिकवाली नहीं की जाएगी, इस पे भाई YES BANK ने क्लेरिफिकेशन दे दी है, जो कि मैंने आपके साथ अपडेट शेयर कर दी। अब हम चार्ट पे बात करते हैं। तो जब तेज़ी आई थी मैंने आपको बताया भी था कि भाई कुछ तो क्वार्टरली रिजल्ट के अपडेट है और कुछ वो अपडेट है जो कि अभी मैंने आपके साथ शेयर की। लेकिन अब कैसा मोमेंट आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे मैंने बताया था कि लास्ट लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है, तो हो सकता है इतनी तेज़ी के बाद आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाए, तो भाई आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। अब कैसा माहौल देखने को मिलेगा ये हम समझते हैं। अब यहाँ पे twenty six point one four का एक रेजिस्टेंस है, इसका अगर ब्रेकआउट होता है तो फिर ये यहाँ तक जाएगा, जो कि अभी कुछ टाइम पहले ही इसने हाई बनाया है 27.45 का, उसके बाद टारगेट रहेगा 28.54 का। अगर गिरावट ही देखने को मिली तो सपोर्ट रहेगा 24.46 का। अगर आज इसने यहीं के इसके नीचे क्लोजिंग देता है ना तो फिर ये 24 तक जरूर आएगा।
और उसके बाद इसका भी ये ब्रेकडाउन अगर कर देता है तो फिर हमारी जो ये ट्रेंड लाइन है इस पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा। बाकी क्वार्टरली रिजल्ट जल्दी आने वाले हैं। जो इन्होंने डाटा शेयर किया था क्वार्टर वन का, भाई कैसे आने की उम्मीद है, वो अच्छा आया था, जिस बेस पे भी तेज़ी भी आपको देखने को मिली थी। बट अब हकीकत तो जब क्वार्टरली रिजल्ट आ जाएंगे तब पता चलेगा कि जो इन्होंने डाटा शेयर किया था वो एक्यूरेट था भी या नहीं। अगर उम्मीद से कम आया तो भाई जो इन्होंने डाटा शेयर किया था उससे कम आया तो गिरावट भी आपको देखने को मिल सकती है। बाकी क्वार्टरली रिजल्ट की वीडियो बनाऊं या ना बनाऊं comment करके बताना। वैसे तो मैं मोस्टली टाइम बना ही देती हूँ वीडियो, और अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और फ्रेंड्स, इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।